स्वामी विवेकानन की जैन्टी के आउसर पर बोरी वली पक्षिन स्वामी विवेकानन चोग परेस्थी स्वामी विवेकानन परिकल्मा का नुतानी करन और आर्ट गैलेरी का उद्गाटन भार्च्पा विधायक मुंबई अध्यक्ष आ değer सेलार के हातों किया गया इस स्मिति का नुतानी करन और आठ गैलेरी की परिकल्मा बोरी वली के विधायक सुनिल राने द्वारा किया गया इस उद्घाटन के साथ कांदे वली पक्षी महावीर नगर के अंतरास्टे स्तर के स्केटिंग रिंग, बॉक्सिंग और बास्केट बॉल स्पोर्ट्स कॉम्पलेस का उद्घाटन भी भाश्पा मुंबई अद्यक्ष विधायक आशिस सेलार के हातों किया गया ये स्केटिंग रिंग बनाने की भी परिकल्पना विधायक सुनिल राने की थी जो एक सार की कड़ी मसकत के बाद बनकर तयार हुआ उद्घाटन के बाद ही बच्चों ने स्केटिंग रिंपर स्केटिंग का शांदार प्रदशन के इस कारेक्रम में भाश्पा मुंबई अद्यक्ष विधायक एडवोकेट आशिस सेलार पहलवान ओलंपिक एतलिक नरसिम्मा यादो विधायक सुनिल राने विधायका मनिश चौधरी बीमसी उपायुक्त परिमंडल सेवन भागिश्री काफ से सहाय आयुक्त और मध्य संध्यानांडे करके साथ भाश्पा के पदिदिकारी और कायकरता उपस्ति थे विधायक सुनिल राने के नेदुत में विशेश रूप से युवाओं के लिए अंतररास्टे इस बोर्यूली भेजा था उस विश्वास को और प्रामानिक्ता से काम करने के परश्चा जो आपके सबी के सामने लगातार पिछले लेकिन आंतराश्य दरजय का स्केटिंग रिंग, उसी के साथ साथ बॉकसिंग और उसी के साथ साथ बासकेट बॉल, टाइकॉटो और जूडो यह हमने उसमें जोड़ दिया है. बहुती आधूनिकता से काम करने वाले और इस देश को आधूनिकता के माध्यम से आधूनिक भारत बनाने वाले अधरणिया प्रदान मंतरी श्री नरिंदर मोदी जी की कलपकता को हम वास्ताविकता में उतारने का काम हम सभी लोग करते है और मुझे लगता है कि आज का ये दुरुष्या आप सभी ने दिखा है और ये दुरुष्या इसी चिर परिचित बोरिवली के नगरिकों का है जिनके आज के आधूनिक पीडी के बच्चे इस कारेगरम में सम्मिलित होके इस मैधान पर उपस्ते हैं अभी स्केटिंग के लिए फिलाल तो कोई चार्ज नही हैं लेकिन इसको सीखने के लिए अलग-अलग स्केटिंग्स होती है जैसे इं-lines skatings होती है स्पिड्स km ृती है और इसके लिए अलग-अलग тр questo रख्य चाएंगे और विशेश रूज की एक च्छोटी बच्ची जिसका बूबी शीकर है उसी को Preet Wish ऑने 8 एक नगर बनेगा सब्सक्राइब करना है इसके लिए 26 जनवरी तारीक मैंने तई किये प्रजासत्तक दिन की या फिर उसके आगे पीछे दो-चार दिनों में राइफल क्लब का उद्गाटन बोरीली में पहला बहुती सुन्दर राइफल क्लब जैसे हम जानते हैं कि राइफल शूटिंग के माद्यम से अपनी नेमबाज अंजली भागवत पूरे देश से लेके विदेश तक पहुंची थी अपने रागवेंद्र क्लब और आर्चरी क्लब बोरीली के शिंपोली में जहां पर हमारी अंजलीताई केड़तर नगर से विगा है वहाँ पर आने वाले 20 दिनों में शुरू अभी आपने देखा इसको बनाने में मुझे एक साल लगा राइफल शूटिंग क्लब बनाने में करीबन 6-8 महीने परली के बाद ऐसा है कि आप सभी ने देखा ओलिम्पिक्स में घोडों का महत्व है घोड़े सवारी का घोड़े ऑब्स्टेकल्स पार करके जाते है उसका इसके लिए घुड़ सवारी बोरीली में हो बच्चों के लिए इसका मेरा प्रयास है और मेरा विश्वास है कि महा अने वाले और आप सब को उसका नियुत अपर है सन्मान निया उपकों क्यमंत्री देवेंद्र जी इन्होंने चंद दिनों पहले जो घुष्टा की थी जिसमें विरार से लेके वर्सोवा से लेके विरार के समूद्र हमार की रास्ते का उल्लेक है उसी के साथ साथ ठाने रास्तों का निर्मान है उसी के साथ साथ बोरियुली से गोराई ये जो ब्रिज बनने का लक्ष हमारे सन्मान निया संसत श्री गोपल छेटी जी ने भी रखा था जो बोरियुली में रहते हैं उनको गोराई में जाना गोराई गाउं में रहते हैं मनोरी गाउं में रहते ह जहां पर अस्पताल की भी सुवीदा नहीं है अगर ब्रिज बने तो अस्पताल होगा ब्रिज बने तो पानी की समस्या दूर होगी ब्रिज बने तो नागरीकों को सहथ और आरुग्य के लिए अस्पताल का निर्मान होगा और इस सब के लिए ब्रिज की आवशक्ता है ऐसा म सबसे बड़ा पुल जब निर्मन हुआ तो करीबं देड़ सो से 200 किलो मिटर लंबा जाने का रास्ता कम हुआ पंदरा मिनिट में वो रास्ता पार होता है आज अगर आपको गोराईगाओ जाना है या फिर गोराईगाओ या मनोरी में किसी नागरीक की कुछ कारण से दुरभड़ दुरस्त होते है या फिर बिमार गिरते है तो यहां से एम्बूलन जाने के लिए 36 किलो मिटर लगते है चाहेंगे आने वाला समय यादुनिक्ता के माध्यम से एक आधूनिक भारत सब्सक्राइब के लिए अधर्णीए प्रन्मंत्री जी नरिंद्र मोधी जी काम करते हैं उनी के साथ-साथ कंदे से कंदा मिलाते हुए हम सब कार्यकरता यह आधुनिक भारत की नीव रखने का काम हम सब मिलके करें और एक आधुनिक भारत का निर्माण करें ऐसी तरिक